एक गांव में एक गरीब किसान रहता था जिसका नाम रमेश था। रमेश एक मेहनती और ईमानदार व्यक्ति था। उसके पास थोड़ी सी जमीन थी जिससे वह अपनी और अपने परिवार की जीविका चलाता था। रमेश का जीवन खेती पर निर्भर था और हर साल वह खेत में कड़ी मेहनत करता था ताकि वह अपनी फसल उगा सके और अपने परिवार का पेट पाल सके। लेकिन पिछले कुछ सालों से रमेश की किस्मत उसका साथ नहीं दे रही थी। एक साल उसकी फसल को बाढ़ ने बर्बाद कर दिया, तो अगले साल सूखे ने उसे कंगाल बना दिया। फिर भी रमेश ने हार नहीं मानी और हर बार नए उत्साह के साथ खेती करने की कोशिश करता रहा। उसके पास खेती के लिए बहुत कम साधन थे।
एक गरीब किसान था जिसका नाम रामू था। वह एक छोटे से गांव में रहता था और अपनी छोटी सी जमीन पर खेती करके अपने परिवार का पालन पोषण करता था। उसकी जमीन बंजर थी और फसल अच्छी नहीं होती थी। हर मौसम में वह जी जान से मेहनत करता, पर उसकी फसलें कभी अच्छी नहीं होती। बारिश के अभाव में उसकी फसलें सूख जाती थीं और किसी साल ओलावृष्टि में फसल बर्बाद हो जाती थी। रामू के पास बहुत कम साधन थे। वो खुद ही खेत जोतता।